आई आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्रेकर में मन्नोविकार सेख्षरोग सम्मोहन तथा ग्रसन मुई तगे हूं महाराष्टे में अकोला में प्रैक्टिस करगा हूं एक पेशेंट के बारे में मैं आपको केस्टेड़ी बताने वाला हूं वह इसलिए आया अप्रोक्सिमेटिक 25 साल का लड़का है कफी दूर से आया और इसलिए उसको बार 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 भार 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 मिटिंग होते हैं सब तरह की इलाज करके देखे सब इन्विस्टिकेशन किये सब जाच पड़ताल गया और वो कुछ उसमें निकल नहीं रहा है उसको ऐसा लगता है कि मैं खाऊं तो उल्टी हो जाएंगी खाता भी है और उल्टी कर देता है फिर मैंने उसको पूछा भी आपका वजन कम होआ के तो वजन कम होआने इसका मतलब कुछ ना कुछ चुछ के वजन देखते की कि कि बःप जया कि फीडिय क्राम इसको बैठी हुई है तो फिर उसके दिमाग में आपसी कुछ इंडी ती या मतलब शोगना तक्ट कुछ निकालने रहा चाम एकर और जीमाग में कोई चीज बैटी और वह निकलने रहा है तो फिर उसको problem, उसमें आ रहा है, वह बहर निकलना नहीं, मतलब किससे बातचीत नहीं करना है और फिर वह बहर किसे निकलेंगी, तो फूड के मादभि मतलब, वमिटीं के मादभि में से बहर निकल रहा है, यह एक symbol है. मतलब बाहर निकाल रहा है इमोशनल वेंटिलेशन जो है वो न होते हुए ये वमिट ही होंके बाहर निकल रहा है फिर मैंने उसको पूछा भई क्या हो गया क्या कारणे ने उसने बला कुछ ने कुछ ने ऐसा पूछ तभी etude और भी और प्राइमल सिन देखा हुआ था प्राइमल सिन इसका मतलब ऐसा होता है कि माबाप का शेक्स करते वे देखना बचपन में और फिर उसको एक बार एक-दो बार मालू पढ़ा कि गढ़बढ है और गढ़बढ है इसलिए उसने फिर किप्चाप रहे गया, कुछ तभी हो कर रहे थे, छोटा था मालूम यह था क्या कर रहे थे और बाद में फिर उसके एक बार देखने के बाद में वो काफी बार इंतजार करता था कि अब कब चालू करेंगा आज रात को और उसको पता लगता है कि यह सेक्स हैं, और कुछ तभी करते हैं और एक साथ आते रहते हैं, कभी अलग कमरे में जाते हैं, कभी वही कमरे में करते हैं अभी looking back, जब उसको होशवास आए, जब उसको secondary sex characteristic development मालूम बढ़ा कि यह sex कर रहे थे अभी किसी को उसने बताया नहीं था, किसी को नहीं था, और वो दिमाख में था, और उसके वज़े से उसको vomiting हो रहा था, उसका link जब लग गया, उसको मैंने साइकोटरी क्यों आदे में से काफी उसको उल्टिया करने लगाई, मतलब मांसीक उल्टियां, और मांसीक उल्ट सकता है, ऐसा कुछ गलत है नहीं, मतलब गल्दी है तो मांसीक उल्टियां आदमी नहीं कर सकता, तो वो शारीक उल्टियां करता है, और दिमाग में ऐसी कुई चीज़े दभी हुई है, तो ऐसी बाहर आती है, और इसका इलाज सैकोटरी भी है, हिपनाडिजम है, संभोन उ सकते ह्कोगो, तो रेकर, धो हो ए्य इंक्yszी क्यों से घल्टियों है, चीज़े और झाल, तो बीर्टियां, पौन जीच आके का उल्ते है, क्कोट है आता है, झाल, बीर्टियां, तो इंकोरी है, प्रिप्छते है, झाल, बीर्टियां कर दो